नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपनी YouTube चैनल PFP में। आज हम एबॉट इंडिया के बारे में चर्चा करने वाले हैं। स्टॉक में अच्छे खासे करेक्शन के बाद वापस एक अच्छी रिकवरी देखने को मिल रही है। स्टॉक हमें ढाई परसेंट ऊपर जाता हुआ नजर आया। तो आगे आने वाले समय में हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं और एज ए रिटेलर हमें क्या करना चाहिए, इसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले कंपनी के फाइनेंशियल ट्रेंड पे नजर डालते हैं। आप देख पाएंगे फाइनेंशियल ट्रेंड काफ़ी ज़्यादा अच्छा नजर आता है। डिसेंट ग्रोथ आपको रेवेन्यू और प्रॉफिट में दिखाई पड़ती है। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे आपको रेवेन्यू और प्रॉफिट बढ़ता हुआ ही नजर आया है, तो काफ़ी अच्छी बात है। शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बात करें, टोटल प्रमोटर होल्डिंग 74.99% है, जितना रख सकते हैं उतना रखा है। म्यूचुअल फंड 5%, अदर DII 3%, FII 0.2% negligible है। रिटेल एंड अदर कैटेगरी में 17% की हिस्सेदारी है। म्यूचुअल फंड ने अपना स्टेक बढ़ाया है, FIIs ने अपना स्टेक कम किया है। इनके पास वैसे भी ज़्यादा स्टेक नहीं था, 1% का स्टेक था, वो भी 4-5 क्वार्टर पहले, जो कि अभी 0.2% है। रिटेलर्स ने भी अपना स्टेक यहाँ पर कम किया है, 15-16% से कम होकर 13-14% होता हुआ नजर आता है। ओवरऑल शेयर होल्डिंग पैटर्न हमें अच्छा नजर आता है। वैल्यूएशन के बारे में बात करें, पीई रेशियो 49-50 का है, जबकि सेक्टर का 34 है। प्राइस टू बुक रेशियो 14 है, जबकि सेक्टर का 4 के आसपास चल रहा है। तो क्लियरली वैल्यूएशन के बेसिस पे आपको ये महंगा नजर आता है। प्रीमियम वैल्यूएशन पे ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है। स्टॉक के चार्ट पर हमें क्लियरली पता चलता है कि स्टॉक में अप्रॉक्सीमेटली 24,000, 25,000 के लेवल से गिरावट देखने को मिली। स्टॉक ने सपोर्ट लिया, 16,000 के आसपास सपोर्ट लिया, 15,500 के आसपास सपोर्ट लेने के बाद हमें यहाँ पर रिकवरी देखने को मिली और एक अच्छा खासा कंसोलिडेशन करने के बाद एक रेंज ब्रेकआउट आपको देखने को मिला। स्टॉक धीरे धीरे ऊपर जा रहा था, वापस गिरावट हुई, सेम लेवल पे सपोर्ट लेकर ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। अब देख पाएंगे फिलहाल ये स्टॉक अपने 20 और 50 डेज के मूविंग एवरेज के नीचे है। 100 और 200 डेज के मूविंग एवरेज जो लॉन्ग टर्म के मूविंग एवरेज है उससे ऊपर ये ट्रेड कर रहा है। वीकली चार्ट पे चलते हैं। सबसे पहले डेली चार्ट पे इंपॉर्टेंट लेवल्स हम मार्क कर लेते हैं। इंपॉर्टेंट लेवल्स के बारे में बात करें, जो रेजिस्टेंस नजर आता है जहां से ये सेल ऑफ देखने को मिला है, ये लेवल है अप्रॉक्सीमेटली 20,200 के आसपास का लेवल और सपोर्ट हो जाता है हमारा 18,500 का। यहां पर आप देख पाएंगे हाई अप्रॉक्सीमेटली 21,000 का लेवल है, लेकिन ब्रेकडाउन कहां से हुआ है ये थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये यहाँ पर गिरावट हुई, बाउंस बैक आया, ब्रेकआउट हुआ, थोड़ा बहुत कॉन्सोलिडेट किया, फिर गिरावट हुई, तो ये लेवल फिलहाल के लिए एज ए रेजिस्टेंस काम करता हुआ नजर आएगा। वीकली चार्ट पर चलते हैं। वीकली चार्ट पर सपोर्ट तो वही नजर आता है, रेजिस्टेंस आपको ऊपर शिफ्ट होता हुआ नजर आएगा। रेजिस्टेंस अप्रॉक्सीमेटली 20,500 के आसपास है। मंथली चार्ट पे चलते हैं। मंथली चार्ट पे भी सपोर्ट सेम है, 18,500 का लेवल, क्योंकि यहाँ पर कॉन्सोलिडेट करने के बाद ब्रेकआउट हुआ है। रेजिस्टेंस के बारे में बात करें तो यहाँ पर सेम रेजिस्टेंस आपको नजर आता है। स्टॉक ऊपर गया तो था लेकिन मंथली क्लोज इसके ऊपर कभी नहीं हो पाया है, तो ये लेवल एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। और आप देख पाएंगे ये जो हैवी सेल ऑफ हुआ था और अप्रॉक्सीमेटली वही लेवल से आपको वापस सेल ऑफ देखने को मिला है। तो अगर ये स्टॉक वापस रिकवर करता है तो अभी ये लेवल इतना बड़ा रेजिस्टेंस नहीं रहेगा, यहाँ से जल्दी आपको रिकवरी देखने को मिल सकती है। तो फिलहाल यहाँ पर किस प्रकार से हमारा प्लान होना चाहिए, अगर हम शॉर्ट टर्म के लिए काम करना चाहते हैं तो चाहे तो हम करंट मार्केट प्राइस पे खरीदारी करने के बारे में सोच सकते हैं, या फिर ये जो हाई है उसको एक बार तोड़ देता है हम खरीदारी कर सकते हैं। हमारा स्टॉप लॉस यहाँ पर हो सकता है, हमारा इमीडिएट टारगेट 20,400 20,500 हो सकता है। मिड टर्म के लिए अगर हम काम करना चाहते हैं तो यहाँ पर करंट मार्केट प्राइस पे क्वांटिटी खरीदने के बारे में सोच सकते हैं। हमारा स्टॉप लॉस होगा 18,000 के थोड़ा नीचे, मतलब 17,800 17,900 के आसपास हम स्टॉप लॉस ले सकते हैं। और हमारा पहला टारगेट तो होगा 20,500, लेकिन यहाँ पर मेरे हिसाब से आपको सेल नहीं करना चाहिए। आपका जो टारगेट होना चाहिए 24,000, ये जो ऑल टाइम आया है 23,000 24,000, ये हमारा टारगेट होना चाहिए। स्टॉक यहाँ पर ऊपर जाता है, थोड़ा बहुत सेल ऑफ आ सकता है क्योंकि रेजिस्टेंस है, लेकिन ऑलरेडी एक बार ये लेवल से गिर चुका है तो यहाँ पर कॉन्सोलिडेट करके जल्दी ऊपर जाने के चांसेस हैं। तो यहाँ पर सेल करने की जगह पे, टारगेट प्रॉफिट बुक करने की जगह पे, क्योंकि आप मिड टर्म के लिए तो आप होल्ड कर सकते हैं, यहाँ पर आप एडिशनल क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं और अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल कर सकते हैं। इस हिसाब से हमारा मिड टर्म का काम हो सकता है। लॉन्ग टर्म के बारे में बात करें तो करंट मार्केट प्राइस काफ़ी अच्छा है, एडिशन करना चाहें तो यहाँ पर खरीदारी करने के बारे में सोच सकते हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आता है, कुछ सीखने को मिलता है। Thank you, stay happy, happy investing.